हेलो एब्रीवन आई वेल्कम तो यू इन माई चैनल वन्स अगेन मैं फिर से एक बार आप सबों का मेरे इस यूट्यूब चैनल सुजीत सर इंग्लिश क्लासेज में स्वागत करता हूं पिछले दिन कुछ पर्सनल वज़ा से कुछ पर्सनल कारण से आप तक जो है मेरी नेक्स्ट वीडियो नहीं पहुंच पाई थी तो चलिए आज हम लोग वाइस का पार्ट टू देखते हैं ठीक है इससे पहले वाला जो वीडियो था उसमें हम लोगों ने देखा था कि सिंप प्रजेंट के जितने भी काइंड होते हैं except प्रजेंट पर्फेट कॉंटेनी वास्ट टेंज को छोड़कर बांकी जो sentence हमने देखा था simple present tense present continuous tense और present perfect tense इन तीनों को किस तरह से active से passive में बदला जाता है यह हम लोगों ने देखा था आज हम लोग past tense जाने कि past tense के जो kinds हैं उसको active से passive में कैसे बदलेंगे आज हम इस वीडियो में यही सीखेंगे ठीक है तो आईए आप लोग focus हो करके सीखेंगे सबसे पहला है पास्टेंस का पास्टेंस का पहला काइंड होता है लेट्स मेक टू तो पहला पार्ट है सीम्पल पास्ट सीम्पल पास्टेंस इस इंपल पास्टेंस सबसे पहले आई अब देखते हैं सिम्पल पास्टेंस का स्ट्रक्चर एक्टिव वाइस में यह स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट प्लास वी टू प्लास अब्जेक्ट इस वोड़ी दे स्ट्रक्चर इन एक्टिव वाइस एक्टिव वाइस में यह स्ट्रक्चर होगा अब पैसिव का यह देखते हैं इन पैसिव बैस्ट्रक्टर गुड़ बी अब्जेक्ट प्लस वाज वाज प्लस वी थ्री प्लस बाइएंड सब्जेक्ट यह होगे आपको पैसिव वाइस का स्ट्रक्टर अगर कोई भी सेंटेंज अगर सिंपल पार्ट पास्टेंज में होगा तो उसमें यह स्ट्रक्टर हम लोग फॉलो करेंगे लेट सी हाओ अगर दे प्लेड कि दे प्लेड कबड़ी कि दे प्लेड कबड़ी यह आप देख रहे हैं प्ले प्ले का भर्ब टू होता है पास्ट पास्ट फॉर्म प्लेड ठीक है तो यह आए इसको कैसे बनाते हैं कबड़ी कबड़ी वाज कबड़ी इस दा नेम ओफ गेम एक गेम का नाम होता है इसलिए यहां पर हम कबड़ी क्या है यह सिंगुलर सब्जेक्ट है सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर सब्जेक्ट तो सिंगुलर सब्जेक्ट हमेशा सिंगुलर वर्प के साथ एग्री करता है तो यहां हो जाएगा कबड़ी वाज प्लेड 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 बाई देम दे चेंजस्टू देम वाइल चेंजिंग फ्रॉम एक्टिव टू पैसिव जब हम एक्टिव से पैसिव बदलते हैं तो दे किस चीज़ में होता है देम में नेक्स्ट वगाफ देए वी अग परोट अ मैनी नॉविल स मैनी नॉविल से इसमें आपने देखा कि यह सबजेक्ट था यह भर्ब था यह अबजेक्ट था चलिए यहां पर देखते हैं गेटगराइज करते हैं यह सबजेक्ट verb and this is the object so object will come in this side object will take the place of subject many novels the Andy J upload many novels of you have a key yeah you can have plural plural subject a figure your plural subject at the plural subject Kelly I'm log where I use carrying it we are will be used for plural subject many novels war war right back on era past participle written many novels war written by us by us we changes to us while changing from active to passive active so the passive model to her to be us may be the Lata next is a talk of simple present tense के बारे में सोरी सिम्पल पास्ट इन फैक्ट नाव वी विल सी सिम पास्ट कॉंटिनुवास अब हम लोग सीखेंगे की अगर कोई भी सेंटेंस पास्ट कॉंटिनुवा स्टेंस में होगा तो उसको हम एक्टिव से पैसिव कैसे बनाएंगे आए देखे सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर देखते हैं एक्टिव वाइस में एक्टिव में इसका स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट प्लस वाज वा य्गिवा व्स्ट वीपूर प्लस प्लस अजेट थिसुmpfenे ट्जेट वूज एसे थूज्एंगि एक्टिव देन बींग भी थरी प्लस बाइप्लस सब्जेक्ट इसको याद रखने का एक ट्रिक है आपने देखा होगा कि प्रेजेंट कॉंटिनिवस में भी हमने कुछ इसी प्रकार से बदला था ठीक है सिर्फ उसमें प्रेजेंट कॉंटिनिवस टेंज में क्या था इस आर एम था यहां हेल्पिंग वर्ब के तौर पे और यहां पर हम लोग वाज वेर का यूज कर रहे हैं ठीक है तो उसके बाद सिर्फ बींग जोड़ देना है बींग सिर्फ एड़ करना है पैसिब में बाकि सब आपको वही रहेगा वी थरी यह तो कॉमन है सब्जेक्ट औब्जेक्ट यह सब कॉमन है सिर्फ आपको वह फॉर्म्स और हेल्पिंग वर्बी मेमुराइज करना है कि क्या यूज किया जाएगा है आए कुछ एक्जांपल के साथ इसको समझते हैं बहतर डंग से हाँ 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 चले इसका लेते हैं पास्ट कॉंटिनेवर्स का एक्जम्पल देवग्ष स्वल्डर्ण देवर्स को शोल्डल सी धिया कर्स्वे लोग अपनी अपनी गाड़ियां अपनी अपनी कारें बेच रहे थे तो यहां देख रहे हैं यहां यह आपका हो गया पहले इसको identify कर लिया जाए सब्जेक्ट अब यह जो रूल आपको दिया है एक्टिव से पैसी बनाने के लिए बस इसी क्या अधार पर इसको आपको बदल देना है है सबसे पहले उपजैक्ट है तो दियर कार्स की ецीयर कार्स की दियर कारस है यह यह जो सबजेक्ट हो गया यह कौसा है सिंगलर है या प्लूडल है विविशली क्ryमि स्में एस लगा हुआ है कि अगम इसके लिए अब विएर का यूज किया जाएगा दियर कार्सWa बीए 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 ए बीए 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 इन okay is that all right okay now another example my mother was my mother was cooking cooking food Mary mom bhojan paka rai thi कि अजबी काफी गर्मी है बच्चों का लेक्ट चुली मैं एक फ्यूनरल में चला गया था जिसके वज़ा से आप लोगों तक मेरा नेक्स्ट वीडियो नहीं पहुंच पाया होगा उसके लिए मैं तहे दिल से माफी चाहता हूं सोडी फर दैट बट आज मुझे मौका मिला तो मैं फिर से आपके लिए एक नया वीडियो ले करके आया हूं ठीक है इसको आप लोग जरूर देखियेगा my mother was cooking food अविसमें यह हो गया subject this is the verb and this is the object so object will replace again the subject food food was being cooked by my mother by my mother भोजन मेरी मा के द्वारा पकाया पकाया जा रहा था ठीक है दोनों में आप देख सकते हैं कि कोई ज्यादा अंतर नहीं है sentences में sentences के formation में थोरा सा difference है बट दा मीनिंग इस सेम नाव दे नेक्स्ट वान अब हम लोग इसके आगे बनाएंगे past perfect tense का चलिया यह देखते हैं past perfect tense third kind of past tense past perfect tense इसमें active में हो जाएगा इसका subject plus head plus v3 plus object this is the structure of past perfect tense यह past perfect tense का structure हो जाएगा active में आपने टेंस में जरूर पढ़ा हो कि subject यानि कि she had eaten food वह भोजन कर चुकी थी they had completed the lesson वे लोग पाठ खत्म कर चुके थे अब आये पैसिव में इसका structure देखते हैं पैसिव में अगें अब्जेक्ट विल रिप्लेस the subject head will be added then then bean इसमें एक्स्ट्रा सिर्फ बीन जुडेगा बांकी सब वह रहेगा सिर्फ हैड के बाद आपको बीन लगा देना है प्लास वी थ्री प्लस बाइप्लस सब्जेक्ट तो दिस रॉक्टर वोड़ी फॉलोड वाइल चेंजिंग फॉर्म एक्टिव वाइस टू पैसिव वाइस एक्टिव से पैसी में बदलते समय हम यह structure फॉलो करेंगे पास्ट प्रफेक्टेंस में लेट सी सम अब दी ग्जाम्पल्स आयो कुछ इग्जाम्पल्स को देखते हैं दो पॉलीश हैड दो पॉलीश हैड दो पॉलीश हैड धुप दुछ द थीफ द थीफ पॉलीश चौड को पकड चुकी थी चौड को पकाड कुके थे आये यहहां थौर से देख लिया जा है एक बार य्ये दिस था सब्ञेक्ट इस द थीफ मैं सिर अब्र, अग्ण्यानि क्वार्ब्स ग्जात हिस में स्वेद अब्स है तो अब दाठीफ हैड आधि यहां रहां किया है बीन तटेहां बीन लग जाएगा इसके बार लटीफ हैड बीन कॉर्ट यहां पर इस्टिट गवी यूज कर सकते हैं इस चैन्स में एक्टिव में आफ कॉर्ट के जगह पर एरेस्टेट का भी यूज़ कर सकते हैं कि दाथीफ हैड बीन कॉर्ट कि बाइदा पॉलीस कि किसी बुक में आपको इस तरह से भी दिया हुआ होगा मेंस बोथ कैन भी फॉलोड दोनों को हम लोग फॉलो कर सकते हैं कि एक रूल मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है वाप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब गड़के पिछला वीडियो भी देख सकते हैं ठीक है इसमें मैंने एक डूल बताया था कि इफ दस सब्जाइक्ट is known of if the subject is known then it is not need to mention कि वाचेंजिंग फ्रोम अक्टिब पेसी एक्टिब से पैसीं में बदलते समय अगर माली जिया कि subject act known है तो वहां पर डालना सरूरी नहीं है कुल किए अधिव हैद विन कोट बाइद प्लीस को उपर आप चोर को अगर पकरता है करता है तो कॉन पॉकरता ओछी अभी स्लिट प्लीच so here this is not need to mention by the police is not need to mention लेकिन किसी किसी बुक में आपको दोनों तरह से दिया हुआ रहता है इसी तरह से दाथीफ है विन कॉट फिर उसके बाद स्लैश दे करके बाइद पॉलिस यानि कि दोनों रूल आप फॉलो कर सकते हैं चले उसके बाद चौथा एक और इक्जांपल ले लिया जा इसमें कि दो चिल्डरेन हैड अधा चिल्डरेन हैड कंप्लीटेड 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 दियर होमवर्क दियर दियर होमवर्क यहां गेना आप देख सकते हैं थोरा साइक बार सब्जेक्ट हैड एक जाओ पुलिटेड मार्व और दियर होमवर्क अब्जड ओड़क विलर दियर होमवर्क यहां बड़कट दियर होमवर्क the year homework had been completed अब यहाँ बाई दा चिल्डरेन अगें दा सेम सिनरीयो वूढ़ी फालोर्ग यहां पर भी वही सिनरीयों फॉलोर किया जाएगा दीयर हमबर्ग हैडवीन कंप्लीटेड होंबर्ग जो दिया जाता है वोभी आश्लीह बाच्चों को ही दिया जाता है ठीक है तो यहां पर फिर से बाइद चिल्डेन मेंशन करना जरूरी नहीं है कि चलिए ये तो था पास्ट परफेक्ट के बारे में अब पास्ट परफेक्ट कॉंटिनीवा स्टेंज जैसा कि मैंने आपको प्रेजेंट परफेक्ट कॉंटिनीवा स्टेंज के बारे में भी बताया था ठीक उसी तरह से पास्ट प्रफेक्ट कॉंटिनिवस टेंस भी ऐसा टेंस होता है जिसका पैसिफ फॉर्म नहीं होता है प्यारे बच्चों जिस तरह से मैंने आपको प्रेजेंट टेंस से को व्वइस में कैसे बदला जाता है उससमय मैंने इस बात पर थोरा सा चर्चा बी किया था ऑखी पास्ट परिफेक्ट कॉंटिनिवस का पैसिफ फॉर्म नहीं होता है ठीक उसी प्रकार इन डिसी palm कि वाहरे एक्टिब से पैसी यहां से बीलिख सकते हैं है कि पास्ट कि परफेक्ट कॉंटिनीव वास कि पास्ट परफेक्ट कॉंटिनीव वास इसके आगे आप लिख सकते हैं नो चेंज कि इसमें कोई बदलाव नहीं होगा है चलिए अब यह था आपको पास्टेंज को कैसे बदला जाता है एक्टिव से पैसीब में अब हम लोग सीखेंगे फ्यूचर टेंज फ्यूचर टेंज के आधार पर जानि कि फ्यूचर टेंज को कैसे एक्टिव से पैसीब में बदला जाता है अब हम लोग जानेंगे इसको अब बिस इस थार्ड काइंड आफ टेंज फ्यूचर टेंज कि फ्यूचर टेंज का पहला काइंड है सिंपल फ्यूचर है सिंपल है सिंपल है सिंपल फ्यूचर है सिंपल फ्यूचर कि आपने टेंज में पढ़ा होगा जिस हिंदी वाक्य क्यांत में गा गेगी लगा हो उसे सिंपल फ्यूचर टेंज कहते हैं कि इसमें अक्टिव का स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट में प्लस में शाल वेल प्लस वीवान प्लस ऑबजेक्ट ठीक है शाल वील सब्जेक्ट प्लस वीवन प्लस ऑबजेक्ट आपने अभी मॉडर्न ग्रामर में जो देखा होगा उसमें शाल का यूज जो है करीब-करीब हट ही चुका है नौ के बराबर होता है आई के साथ भी अब सब लोग विल का ही यूज करते हैं ठीकिन आपने जरूर देखा होगा या आपने स्कूल में कॉलेजिस में भी जरूर पढ़ा होगा तो आईए देखते हैं लेकिन फिर भी जो रूल है उसके नुसार हम लोग इसको सीखेंगे प्लस बी प्लस वी थ्री प्लस बाइ प्लस सब्जेक्ट यह आपको हो जागा पैसिब का स्ट्रुक्चर ओलाइट चलिए विग्जाम्पल ही विल बीट हीम बीट हर यहां कर दिया जाए ही विल बीट हर यह आपको सब्जेक्ट यह भर्ब यह अब्जेक्ट अब अब्जेक्ट हर जो है इधर आगड के क्या हो जाएगा शी शी के साथ भी विल का यूज करेंगे शी विल बीट है शी विल बीट है यह विल बीट है बाई यह वुड वी चैंज टू हीम him okay next is यू विल टेल अलाई यू सब्जेक्ट विल टेल भर्व अलाई ऑब्जेक्ट फिर से अब ऑब्जेक्ट इसी नियम के नुसार आपको बस चेंज कर देना है अलाई विल बी टोल्ड बाई यू अलाई विल बी टोल्ड बाई यू यानि कि तुम तुम जूट बोलोगे और तुमसे जूट बोला जाएगा ठीक है next अब आते हैं फ्यूचर continuous इसका कोई पैसिव फॉर्म नहीं होता है फ्यूचर कॉंटी निव वास 10 10 देन्स डाजन्ट हाव पैसिव फॉर्म इसके आगे आप लोग लिख लिए नो चेंज नो चेंज ओके नौ थर्ड वन थर्ड काइंट थर्ड काइंट है फ्यूचर परफेक्ट फ्यूचर परफेक्ट टेंस फ्यूचर परफेक्ट टेंस इसमें एक्टिव में स्ट्रॉक्चर होगा इसका subject shall will then have then V3 then object V3 is also called the past participle form of the verb V3 को हम लोग यानि की भर्ब के तीसरे form ko हम लोग past participle form of the verb भी कहते हैं now the structure would be in passive see the rule object will again replace subject object plus shall will then have then been on been will be added been past participle form then by then subject so this is the structure needs to follow while changing from passive to sorry active to passive active से passive में बदलते समय हमें यही इस्ट्रक्चर फॉलो करना है चले इसको आगे देखते हैं इसके कुछ examples को हम लोग लेंगे ज्यांदी जेगा आप लोग ओके लेट सी फूचर पर्फेक्ट थेंस I will have I will have completed the project completed the project मैं अपना प्रोजेक्ट खत्म कर चुका होंगा I will have completed the project I is subject, will have completed verb and the project, object यह आपको object हो जाएगा अब यह जो rule मैंने आपको बताया है बस इसी को follow करना है this structure needs to follow आई देखें the project the project will have been completed the project will have been completed by me by me ठीक है एक और एक्जाम्पल लेते हैं आपको लेते हैं we shall have sung the national anthem the the national anthem national anthem national anthem यानि कि राष्ट्रगान राष्ट्रगान हम लोग प्रति दिन schools में colleges में या यहां तक की movies देखने जो जाते हैं वहां पर भी mandatory कर दिया गया है आप लोगों को शाहत जानकारी हो ठीक है तो आईए देखें यहां पर यह subject है shall have sung this is the verb and the national anthem is the object सबसे देखें voice को change करते समय आपको सबसे पहले तीन चीज़ क्लेर होना चाहिए subject, verb और object यह तीन चीज़ अगर आपको clear है तो आप असानी से किसी भी tense को active से passive में बदल सकते हैं और passive से active में भी बदल सकते हैं पैसी में आपको यह structure दिया हुआ रहेगा इस structure में आपको लाना है just opposite ठीक है सिर्फ आपको opposite उसको पलट देना है आईए इसको देखें the national anthem the national anthem will have been आपको यहां पर फिर से चुकी नेशनल अंथम में तो सभी लोग शड़िक होते हैं आपको यहां पर आपको सब्जेक्ट लगानी कोई जरूरत नहीं है दा नेशनल अंथम will have been sung गाया जा चुका हो जा obviously हमी लोग गाएंगे तो यहां पर आपको सब्जेक्ट डालना जरूरी नहीं है चले तो यह था हाँ उसके बाद आता है यह तो था प्यूचर परफेक्ट इंस का अब आते हैं फ्यूचर परफेक्ट कॉंटिन्यूवस फ्यूचर परफेक्ट कॉंटिन्यूवस इसका भी हो जाएगा नो चेंज नो चेंज तो प्यारे बच्चों यह आपका टेंस के आधार पर एक्टिव से पैसिव में कैसे बदला जाता है यह आपका कंप्लीट हुआ इसमें मैं एक बार फिर से आप लोगों को थोड़ा सा एक चीज बता देता हूं कि चार चार टेंस का जो है बदलाव नहीं होता है एक्टिव से पैसिव में हम चार टेंसट को बिल्कुल नहीं बदलते हैं सब से पहला यह मैं अगर तो नेक्स्ट वीडियो में एक टेबल बना के मैं आप लोगों को बता दूंगा आप लोग भी उसका टेबल बना सकते हैं या स्क्रीन शॉट ले सकते हैं तो चार टेंस का जो है नहीं बदलता है किसकी स्टेंस का प्रेजेंट परफेक्ट कॉंटिनीवस टेंस दूसरा पास् इन चार टेंस का एक्टिव से पैसिव में नहीं बनाया जाता है तो प्यारे बच्चों आज के इस वीडियो में इतना ही कल हम लोग वोई इसी का नेक्स पार्ट पढ़ेंगे कि आखिर मॉडल्स मॉडल्स जब यूज किये जाते हैं एक्टिव वाइस में तो उसको God bless you and thank you